Hare Krishna viewers, welcome to my YouTube channel. आज हम लेफ़्ट ओवर फैब्रिक से scrunchy रबर बनाएंगे। इस फैब्रिक से मैंने Frill Kurti भी बनाई हुई है जो आपको नज़र आ रही है। अगर आपने इस कुर्ती की cutting और stitching देखनी है तो उसकी वीडियो मैंने अलग से बना रखी है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप वहां से चेक कर सकते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। ये scrunchy रबर बालों में लगाने के बाद कुछ इस तरीके का नज़र आता है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये देखिए व्यूअर्स, ये कपड़ा मेरा कुर्ती में से बचा हुआ है। ये इसकी रॉन्ग साइड है और ये ऊपर इसकी राइट साइड है। अब मैं आपको इसकी मेजरमेंट बता देती हूँ। इसकी लेंथ 26.5 है और इसकी जो ब्रेड्थ है वो 8 इंचेस है। अब हम इसको ब्रेड्थ वाइज फोल्ड करेंगे और मिडल में निशान लगा लेंगे। ये निशान मुझे दोनों तरफ लगाने होंगे तो मैं दोनों तरफ मिडल में निशान लगा दूंगी। अब ये देखिए व्यूअर्स, ये मैंने दोनों तरफ निशान लगा लिए हैं। अब मैं इसको लेंथ की तरफ से मिडल में से फोल्ड कर दूंगी और ये जो मैंने निशान लगाया हुआ है इसमें से हाफ इंच में राइट साइड और हाफ इंच में लेफ़्ट साइड पे निशान लगा दूंगी, यानी मेरा बीच में एक इंच का गैप रह जाएगा। ये देखिए व्यूअर्स, ये मेरा एक इंच का गैप रह गया है। अब ये जो मेरा एक इंच का बीच में ये जो गैप रहा है, इसके राइट साइड और लेफ़्ट साइड दोनों तरफ मैं सिलाई लगा दूंगी और ये जो बीच में एक इंच का गैप है यहाँ पर सिलाई नहीं लगानी है। ये मैं आपको मशीन में सिल के दिखाती हूँ। अब ये देखिए, अब मैं ये जो सिलाई लगाऊंगी ये पहले निशान तक लगाऊंगी और यहाँ पर मैं पक्का कर दूंगी। और इसके बाद ये जो बीच में एक इंच का गैप है इसको छोड़ के नेक्स्ट निशान से मैं पूरा नीचे तक निशान लगा दूंगी।
अब ये देखिए व्यूवर्स, यहाँ पर हमारी सिलाई कंप्लीट हो गई है और बीच में एक इंच का मैंने गैप छोड़ रखा है। अब ये देखिए व्यूवर्स, अब ये जो हमारा ब्रेथ का मिडल पार्ट है इस पर भी मैं दोनों तरफ से निशान लगा दूंगी। अब ये जो दोनों मैंने निशान लगाए हुए हैं इनको एक दूसरे के आमने सामने रख कर मैं पर्ल हेड पिन से इसको सिक्योर कर लूँगी। अब ये देखिए व्यूवर्स, ये मैंने पर्ल हेड पिन से अच्छे से अटैच कर लिया है। अब हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। अब हमने ये जो सिलाई लगाई हुई थी इसको एक दूसरे के सामने रख कर सिलाई लगा देनी। इसको अंदर रखना है, पर्ल हेड पिन से जो हमने अटैच करा है उसको अंदर की साइड रखना है जैसा आपको नज़र आ रहा है। और ये जो हमने साइड में सिलाई लगाई हुई थी पहले, इसको आमने सामने रख कर हमें साइड में सिलाई लगा देनी है। ये मैं आपको मशीन में सिल के दिखा देती हूँ। ये देखिए व्यूवर्स, ये मैंने इसी तरीके से मशीन में रख दिया है। अब मैं इसमें सिलाई लगाते जाऊंगी। हमें इसमें सिलाई लगाते जाना है और अंदर के कपड़े को बाहर की तरफ पुल करते जाना है, निकालते जाना है। तो हमारा जो ये सिलाई है पूरे राउंड में सिलाई हो जाएगी और हम उसी जगह पे पहुंच जाएंगे जहां से हमने सिलाई स्टार्ट करी है। ये देखिए व्यूवर्स, ये मैं आपको दूसरी तरफ से कैमरा रख के दिखा देती हूँ, आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। अब ये देखिए व्यूवर्स, हम वहाँ पर दोबारा पहुँच गए हैं जहाँ से हमने सिलाई स्टार्ट करी हुई थी। ये हमारी राउंड में सिलाई हुई है। अब ये देखिए व्यूवर्स, जो हमने एक इंच का बीच में गैप छोड़ा हुआ था, यहाँ पर से हम सारा जो राइट साइड है फैब्रिक का वो निकाल लेंगे।
ये देखिए व्यूवर्स, ये हमने पूरा पलट दिया है राइट साइड की तरफ। ये जो हमारा बीच में एक इंच का गैप है, यहाँ पर हम इलास्टिक डालेंगे। ये देखिए व्यूवर्स, ये इलास्टिक है, इसकी लेंथ मैं बता देती हूँ। इसकी लेंथ साढ़े सात इंच है। ये जो इलास्टिक है अब हमें इसी गैप के बीच में डालनी है। इलास्टिक को बीच में डालने से पहले ये जो गैप है वन इंच का, इसके लेफ़्ट साइड और राइट साइड पे ऐसे सीधा निशान लगा देना है जैसा आपको नज़र आ रहा है। और यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दूँगी। अब ये देखिए व्यूवर्स, मैंने वन इंच के गैप के दोनों तरफ मैंने सिलाई लगा दी है और अब मैं इसके बीच में से इलास्टिक को डाल दूँगी सेफ्टी पिन की हेल्प से। अब ये देखिए व्यूवर्स, ये मैंने इलास्टिक पूरी पास कर दी है और अब मैं यहाँ पर इसको बांध दूँगी। इलास्टिक को बांधने के बाद इलास्टिक को हम फैब्रिक के अंदर डाल देंगे और ये जो बीच में हमारा वन इंच का गैप है इसको हम सुई से हाथ से ही सिल देंगे। ये देखिए व्यूवर्स, इसको हमने हाथ से ही इस तरीके से सिलना है जैसा आपको नज़र आ रहा है। इसको हमें ध्यान से सिलना है व्यूवर्स, नीचे का जो फैब्रिक है वो हमारी सिलाई में नहीं आना चाहिए।
ये देखिए व्यूवर्स, यहाँ पर हमारी सिलाई कंप्लीट हो गई है और हमारा जो scrunchy हेयर रबर है ये रेडी हो गया है। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching. Hare Krishna.